दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Vivo t1 Pro और भाई साहब इसके जितने अच्छे कैमरे, जितनी अच्छी डिजाइनिंग है ना, उससे कई गुना ज़्यादा इसके Hidden Features होने वाले हैं, जो कि मैं आज इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं। अगर आप इन Hidden Features को अच्छी तरह से जान लेते हो तो आपका जो मोबाइल का चलाने का तरीका है काफ़ी ज़्यादा बदल जाएगा, काफ़ी ज़्यादा यूनिक हो जाएगा। तो इन Hidden Features को अच्छी तरह से समझने के लिए आपका ज़रूरी है कि वीडियो को एंड तक ध्यान से देखते रहिए, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं सबसे पहला Hidden फीचर। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पे नीचे आना है और ये देख पा रहे होंगे डायनेमिक इफेक्ट्स का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे काफ़ी सारे इफेक्ट्स मिल जाते हैं, जैसे कि एम्बिशन लाइट इफेक्ट्स का बताता हूँ मैं सबसे पहले आपको। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हो तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और ऑन स्क्रीन डिस्प्ले, इन दोनों को ऑन कर लेना है। इनसे क्या होगा मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पे आप टाइम की भी कस्टमाइज कर सकते हो, यानी कि कब आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले रखना है और कब नहीं रखना है। तो इसको ऑन करने से, ऑन स्क्रीन डिस्प्ले को ऑन करने से क्या होगा, जैसे कि इनकमिंग कॉल्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे लाइट इफेक्ट्स यूज कर सकते हो। देखिए जब आपकी स्क्रीन ऑन रहेगी और आपके पास कोई भी कॉल आएगा तो यहाँ पे कुछ इस तरह की लाइट देखने को मिलती है। भाई साहब कितने तगड़े तगड़े लाइट से ये देख सकते हो। और इनको कस्टमाइज भी कर सकते हो। देखिए कितनी आपको लाइट चाहिए, ये देखिए ज़्यादा लाइट चाहिए या कम चाहिए। और कलर भी चेंज कर सकते हो, आपको जो भी कलर चाहिए, रेड कलर चाहिए या ब्लू कलर चाहिए, आप अपनी मर्जी से इन सभी को कस्टमाइज़ कर सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो इन्हें और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। देखिए अलग अलग लाइट्स का ऑप्शन मिलता है, तो आपको जो भी अच्छा लगता है यहाँ पे कस्टमाइज़ कर लीजिए। और अगर यहीं पर हम बैक जाए तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देख सकते हो यहाँ पर नोटिफिकेशन के अंदर भी आपको मिल जाता है, यानी कि आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आप ऑल नोटिफिकेशन भी कर सकते हो, यानी कि आपको सभी नोटिफिकेशन पर वो लाइट चाहिए, या आपको पर्सनल नोटिफिकेशन यानी कि आपको जो ज़रूरी है नोटिफिकेशन, यानी कि फेसबुक या व्हाट्सअप जहाँ से भी आप रखना चाहो यहाँ पे ऐप सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको जो भी लाइट चाहिए यहाँ पे लाइट भी चूज़ कर सकते हो नोटिफिकेशन के लिए। ये देखिए ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, आप अपनी मर्जी से कस्टमाइज़ कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगता है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी अच्छी लाइट है, आप इनको कस्टमाइज़ कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों हम बैक चलते हैं और आपको और भी कुछ दिखाते हैं। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे, जैसे कि होम स्क्रीन ट्रांजिशन एनिमेशन, यानी कि जब भी आप होम स्क्रीन पे आते हो तो कुछ इस तरह से देखने को मिलता होगा। पर यहाँ पे देखिए एफिशिएंट, यहाँ पे अलग अलग तरीके हैं, आपको जो भी अच्छा लगता है यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। और यहाँ पे unlock and enter home screen, यानी कि जब भी आप मोबाइल को अनलॉक करके होम स्क्रीन पे आते हो तो मतलब नन है, यानी कि मतलब मज़ा नहीं आता। पर यहाँ पे देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अलग अलग तरीके हैं। या ये देखिए आपको जो भी अच्छा लगता है इन सभी में से किसी एक को रख सकते हो। और ये देखिए फिंगरप्रिंट आइकन एनिमेशन, यानी कि आपका जो फिंगरप्रिंट है आपके कुछ इस तरह से होगा, पर आप चाहते हो यार मुझे अलग तरीके से रखना है तो आप इसको भी चेंज कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। और जब आप फिंगर लगाते हो तो आपके कुछ इस तरह से आपके शो होता होगा, या आपके नन है यानी कि कुछ भी शो नहीं होता, तो आप अपनी मर्जी से इनको भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। देखिए ये काफ़ी ज़्यादा अलग लगता है, काफ़ी यूनिक है, आप इसको भी अप्लाई कर सकते हो।
और यहाँ पर दिखाऊं मैं आपको फेशियल रिकॉग्नाइजेशन, तो यहाँ पे फेस के अंदर लॉक लगा आता है, तो यहाँ पे आपको पता होगा पहले से ज़िंदगी पूरी लॉक हो रखी है, तो क्यों ना हम इसको स्माइल के अंदर बदल देते हैं। और यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि इससे मूड आपका जो है ना फ्रेश हो जाएगा स्माइल को देख के। तो आप स्माइल को भी यहाँ पे कर सकते हो जब भी आप फेस अनलॉक करते हो। और यहाँ पर देखिए चार्जिंग एनिमेशन, यानी कि जब भी आप चार्ज लगाते हो तो यहाँ पे कुछ इस तरह से शो होता है, पर यार आप अलग इनको चेंज कर सकते हो, यानी कि कुछ इस तरह से रखना चाहते हो या ये भी काफ़ी यूनिक सा लगता है, इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। ये देखिए जो भी आपको अच्छा लगता है ना यहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। और यहाँ पे यूज भी इंसर्टेड एनिमेशन, यानी कि आप जब भी पेन ड्राइव वगैरह लगाते हो तो कुछ इस तरह से शो होता होगा, पर आप इनको भी कस्टमाइज कर सकते हो। देखिए नीचे से आग जल रही है ना, ये भी काफ़ी तगड़ा देखने को मिलता है। और यहाँ पे देखिए स्क्रीन ऑन ऑफ, आप जब भी स्क्रीन को ऑन या ऑफ करते हो तो अभी आपके नॉर्मल है, पर यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें देखने को मिलती है। देखिए इसको भी आप देख सकते हो, देखिए स्क्रीन जब भी ऑन या ऑफ करते हो तो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। तो आप इनको कस्टमाइज कर सकते हो, इनको अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आपको लगता है यार जो हमारा T1 Pro है इसकी आवाज़ थोड़ी कम है, यानी कि आपने आवाज़ को पूरी बढ़ा रखा है, फिर भी अगर आपको लगता है यार आवाज़ थोड़ी सी और ज़्यादा होनी चाहिए, तो इसके लिए भी आपके ऑप्शन मिलता है। वीवो ने एक ऑप्शन दिया है, इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर आपको देख पा रहे होंगे यहाँ पे साउंड्स का ऑप्शन मिलता है, सबसे नीचे जाना है और यहाँ पे देख पा रहे होंगे साउंड क्वालिटी, इसके ऊपर आपको ओके कर लेना है। और यहाँ पे लिसनिंग इसके ऊपर ओपन करना है और यहाँ पे ईयर कस्टमाइज के ऊपर ऑन करना है और इसको ऑन कर लेना है। और अभी अंडर थर्टी ईयर ओल्ड है तो आपको अबाउट सिक्सटी ईयर ओल्ड कर लेना है। इससे क्या होगा, आपके मोबाइल को लगेगा कि आप साठ साल के ऊपर हो, रियल में आप नहीं होंगे, पर यहाँ पे आपको कर लेना है। इससे क्या होगा, आपकी जो वॉल्यूम है, जो भी साउंड आएगी काफ़ी लाउड आएगी, तो आप इसको भी ऑन कर सकते हो, एक बार ज़रूर जाकर ट्राई करिए। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को कुछ लेकर बताता हूं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकता है। और T1 Pro के अंदर काफ़ी यूनिक सा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलता है। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देख पा रहे हैं लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन कर लेना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर देख सकते हो आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है, जैसे कि आपको इस तरह से रखना है या आपको ऐसे रखना है, या ये देखिए काफ़ी अच्छी अच्छी डिजाइनिंग्स मिलती है। और यहाँ पे अपना नेम वगैरह भी रख सकते हो। यहाँ पे देखिए यहाँ पे अपना नेम लिख लीजिए या अपनी मर्जी से यहाँ पे कोई फोटो वगैरह भी लगाना चाहो तो लगा सकते हो। ये देखिए आपको जो भी अच्छा लगता है ना, यहाँ पे मुझे ये अच्छा लगता है तो मैं इसको अप्लाई करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे एग्री कर लेना है इसको। और ये देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ, जब भी आप इसको ऑफ करते हो तो आपके जो यहाँ पे ये शो होने लग जाएगा। ये देखिए काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब आप टाइम वगैरह देख सकते हो। और यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आते हैं ना आपके, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, आप चाहते हो कि यार मुझे यहाँ पे क्या क्या नोटिफिकेशन शो होने चाहिए, तो ये भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। ये देखिए नोटिफिकेशन के अंदर जाना है, अभी आपके जो भी मैसेजेस या फ़ोन कॉल आया हुआ रहेगा वो शो होता है। पर आप चाहते हो फेसबुक से नोटिफिकेशन आया हुआ रहे या आपके अगर इंस्टाग्राम डाउनलोड है आपके मोबाइल के अंदर तो वो भी आपके यहाँ पे शो हो जाएगा। आपको जिसके भी नोटिफिकेशन वगैरह देखने हैं यहाँ पे देख सकते हो।
तो यहाँ पर अपनी मर्जी से इन सभी को कस्टमाइज कर सकते हो और जो भी आपको अच्छा लगता है यहाँ पे इसको ओके कर लीजिए। काफ़ी अच्छा लगता है आपका मोबाइल, जब भी आपका मोबाइल बंद रहता है या आपको टाइम वगैरह देखना रहता है तो यहाँ पे शो होता रहेगा। तो आप इसको यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो, ऑलवेज रखना है या आपको मतलब कुछ टाइम के लिए रखना है। और यहाँ पे और भी काफ़ी सारे हैं, आप इनको डाउनलोड भी कर सकते हो। और दोस्तों यहीं पर लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर के अंदर आपको थीम्स का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप काफ़ी सारे थीम्स डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करना है, एग्री करना है। और अगर आपके पास इंटरनेट है तो यहाँ पे डाउनलोड मोर के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे काफ़ी सारी थीम्स मिलेंगी, जिससे आपका मोबाइल काफ़ी अलग और यूनिक हो जाएगा। और यहाँ पे वॉलपेपर चेंज कर सकते हो जो भी आपका फेवरेट है, और यहाँ डाउनलोड भी कर सकते हो डाउनलोड के अंदर जाकर। और लाइव वॉलपेपर भी यहाँ पे लगा सकते हो। देखिए लाइव वॉलपेपर का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है और यूआई के कलर भी आप चेंज कर सकते हो और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आपने सुना होगा कि आपके मोबाइल के अंदर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, जिससे आपका जो मोबाइल है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलता है। पर आपको 90 हर्ट्ज पे करना कैसे है, क्योंकि ऑटोमेटिक आपके 60 हर्ट्ज पे रहता है तो आपका मोबाइल जो है थोड़ा धीरे चलता होगा। पर आप चाहते हो एकदम फास्ट चलाना है आपके अपने मोबाइल को, तो यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पर देख सकते हो डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि एडेप्टिव ब्राइटनेस का ऑप्शन मिलता है, यानी कि इसको जब ऑन रखते हो तो आप धूप या छाँव में कहीं भी जाते हो तो आपकी जो ब्राइटनेस है ऑटोमेटिक कम ज़्यादा हो जाती है। पर इससे क्या होता है दोस्तों, आपकी बैटरी थोड़ी सी ड्रेन ज़्यादा होती है। आपको लगता है कि T1 Pro की बैटरी बहुत कम चलती है, तो इसको एक बार ऑफ करके ज़रूर ट्राई करिए, क्योंकि ये बैटरी बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे खाता है। और आई प्रोटेक्शन का ऑप्शन मिलता है, यानी कि इसको जब ऑन करते हो आपको ज़्यादा चैटिंग करनी है या आप बुक्स वगैरह पढ़ते हो अपने मोबाइल के अंदर, तो इसको आपको क्या करना है, ऑन कर लेना है, इससे आपकी आंखें खराब नहीं होगी। और अगर आप नाइट में ज़्यादा मोबाइल को यूज़ करते हो तो डार्क थीम को ऑन कर लीजिए, ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, क्योंकि यहाँ पे एकदम ब्लैक सा अच्छा लगता है और आंखें भी बहुत ही कम खराब होती है। और भी यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, स्क्रीन टाइम आउट और ऑटो रोटेट स्क्रीन। और यहाँ पर देखिए स्क्रीन कलर्स का ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप स्क्रीन के कलर भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि प्रोफेशनल रखना है या ब्राइट रखना है। और यहाँ पे देख सकते हो जैसे भी आप अपनी मर्जी से रख सकते हो। और स्टैंडर्ड यानी डिफॉल्ट रखना है तो यहाँ पे डिफॉल्ट पे कर दीजिए, जैसा पहले का था वैसा हो जाएगा। और यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल का ऑप्शन ऑप्शन मिलता है, फ़ॉन्ट साइज यानी कि फ़ॉन्ट के साइज आप बढ़ा सकते हो जितनी भी बड़ी या छोटी रखनी है। और यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल यानी कि आपको चेंज करनी है क्लासिक फ़ॉन्ट्स वगैरह, और यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड काफ़ी सारी फ़ॉन्ट्स आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे डिस्प्ले की साइज भी आप बढ़ा सकते हो, आपको बड़ी या छोटी करनी है तो कर सकते हो। और मैं एक चीज़ और बताता हूँ आपको, यानी कि बैटरी की परसेंटेज वगैरह शो करने हैं ना, तो वो भी यहीं से आप कर सकते हो। जैसे कि स्टेटस बार का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और ये देखिए शो बैटरी परसेंटेज, यहाँ पे बैटरी के परसेंटेज शो होने लग चुके हैं। और आप चाहते हो यहाँ पे इंटरनेट की स्पीड भी शो हो, यानी कि कितने एमबी पर सेकंड शो यहाँ पे इंटरनेट चल रहा है, तो यहाँ पे इसको ऑन कर लीजिए। अब क्या होगा, आपकी जितने भी इंटरनेट की स्पीड चलेगी यहाँ पे शो होती रहेगी ऊपर की कितने एमबी पर सेकंड आपकी जो इंटरनेट की स्पीड चल रही है। और यहाँ पे नोटिफिकेशन मेथड, यानी कि अभी आपके पास यहाँ पे सेटिंग का नोटिफिकेशन आया हुआ है तो सेटिंग का लोगो देखने को मिल रहा है, पर आप चाहते हो यहाँ पे मुझे सेटिंग का नहीं, मुझे नंबर्स के अंदर चाहिए, तो ये देखिए यहाँ पे जितने भी नोटिफिकेशन रहेंगे उनके नंबर शो होने लग चुके हैं। तो आप अपनी मर्जी से इन सभी को कस्टमाइज कर सकते हो, बैटरी के परसेंटेज वगैरह शो करा सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगता है इनको कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो मैंने आपको बताया था कि स्क्रीन रिफ्रेश रेट, यहाँ पे देख पा रहे होंगे स्क्रीन रिफ्रेश रेट, ये देखिए स्क्रीन रिफ्रेश रेट्स, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और अभी स्मार्ट स्विच है, तो आपको यहाँ पे 90 हर्ट्ज पे कर लेना। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो मोबाइल है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलेगा, काफ़ी मज़ा आएगा यहाँ पे चलाने के अंदर। पर इसका एक नुकसान भी है, इससे बैटरी थोड़ी ज़्यादा ड्रेन होती है। तो आप गेमिंग वगैरह करते हुए आपको ज़रूरी काम होता है तो 90 हर्ट्ज पे रखिए, नहीं तो आपको 60 हर्ट्ज पे कर लेना। इससे बैटरी बहुत ही कम ड्रेन होती है। और स्मार्ट स्विच पे भी रख सकते हो, ये ऑटोमेटिक आपको नाइन्टी हर्ट्ज या सिक्सटी हर्ट्ज पे कर लेता है, पर आपको बैटरी बचानी है तो सिक्सटी हर्ट्ज पे आपका रखना ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप इधर करते हो तो ये देखिए गूगल ओपन हो जाता है और यहाँ पे कुछ भी तस्वीरें वगैरह आ जाती है। अगर आपके पास इंटरनेट है तो आप इसको बंद करना चाहते हो, आप चाहते हो यार मैं यहीं से सर्च कर लूँगा, मुझे जो भी देखना है, मुझे इस गूगल को बंद करना है, तो क्या करना है आपको दोस्तों, यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर इजीली ऐसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और गूगल डिस्कवर देख पा रहे होंगे, इसको आपको ऑफ कर लेना है। अब यहाँ पे आपके गूगल शो नहीं होगा, ये देखिए, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल आपके लिए हो सकता है। और एक चीज़ मैं यहीं पर आपको और बताऊँ तो जैसे कि आपके यहाँ पे पर्सनल ऐप्स हैं, यहाँ पे गैलरी वगैरह, एल्बम वगैरह, तो यहाँ पे क्या होता है आपके बच्चे वगैरह इनको हला देते हैं, मतलब हटा देते हैं, यहाँ पे साइड में कर देते हैं आपके जो भी ज़रूरी ऐप्स होते हैं। पर आप चाहते हो कि यार मुझे यहाँ पे इन्हीं को रखना है, यहाँ पे लॉक करना है, कोई भी यहाँ से हटा ना सके, तो इसके लिए भी आपको इसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और लॉक लेआउट को ऑन कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे किसी को भी आप हटा नहीं सकते, ये देखिए लॉक हो चुके हैं। अगर आपको वापस हटाना है तो वहीं पर ऐसे जाके अनलॉक करना है और ये देखिए अब आप इनको हटा सकते हो। तो ये देख सकते हो, आप अपनी मर्जी से इनको कस्टमाइज़ कर लीजिए, हटाना है या नहीं हटाना है, इनको लॉक करना है या अनलॉक करना है, इनको कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको एक बहुत ही यूजफुल चीज़ और बताता हूँ जो कि आपके लिए फ्यूचर के अंदर बहुत ही ज़्यादा हेल्प कर सकती है। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद ये नोटिफिकेशन देख पा रहे हो, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, इसको ऑन कर लेना है। ये क्या है दोस्तों, जैसे कि आपके ऊपर कोई भी नोटिफिकेशन आता है, चाहे व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, कहीं से भी कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आप यहाँ से क्लियर कर देते हो और वो क्लियर हो जाता है। पर इसको ऑन करने से क्या होगा दोस्तों, आप यहाँ से क्लियर भी कर दोगे तो आपकी हिस्ट्री जो है यहाँ पे मौजूद रहेगी और आपको यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे हिस्ट्री के ऊपर जब क्लिक करोगे तो पूरी हिस्ट्री देखने को मिल जाती है वहीं से। यानी कि आप एक महीने के बाद भी जाकर देख सकते हो कि किसका नोटिफिकेशन मेरे पास कब आया था। तो ये भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकता है, एक बार इसको ऑन ज़रूर कर लीजिए। तो इसके लिए आपका चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि यार मुझे एक साथ में दो ऐप्स को यूज़ करना है, यानी कि आप चाहते हो मुझे यहाँ पे व्हाट्सअप भी चलाना है और साथ में यहाँ पे यूट्यूब पर वीडियोस वगैरह भी देखनी है, तो ये कैसे कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे एग्जांपल दिखाता हूँ आपको, जैसे आपको अब थ्री फिंगर से ऐसे ऊपर लेके जाना है और अभी यहाँ पे यूट्यूब का आपको ओपन कर लेना है, ये देखिए। तो यहाँ पर क्या होगा, अगर आपके पास इंटरनेट है तो आप यूट्यूब पर वीडियोज़ वगैरह भी देख सकते हो और यहाँ पर ऊपर चैटिंग वगैरह करना चाहते हो तो चैटिंग भी कर सकते हो, आप अपनी मर्जी से इसको कस्टमाइज़ कर लेना है। और आप इनको बड़ा या छोटा करना चाहते हो, जैसे कि आप चाहते हो मुझे वीडियोज़ थोड़ी सी बड़ी रखनी है तो यहाँ पे वीडियोज़ को बड़ा कर लीजिए और यहाँ पे चैटिंग वगैरह को छोटा कर लीजिए, तो पूरा कस्टमाइज़ कर सकते हो। और पूरा यहाँ पे मैसेजेस को रखना है तो ऐसे करना है, पूरा मैसेजेस आ जाएगा। तो इससे आप आसानी से एक साथ में दो ऐप्स को यूज कर सकते हो। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आपसे अगर आपका कोई दोस्त मोबाइल मांगता है कि भाई आपका मोबाइल दे दे, मैं बस यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ और कुछ नहीं करूँगा, पर आपको यहाँ पे डर है कि भाई ये कोई मेरी प्राइवेसी, मतलब कोई प्राइवेट चीज़ ना देख ले, कोई हमारी यहाँ पे प्राइवेसी लीक ना कर दे, तो आपको डर है कि यार कुछ ऐसा गड़बड़ ना हो जाए, तो इसके लिए मैं आपको एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसके आपको आसानी से पता चल जाएगा। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद ये देख पा रहे होंगे सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है, नीचे जाना है और ऐप पिनिंग का ऑप्शन मिलता है, इसको ऑन कर लेना है। अब क्या होगा दोस्तों, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने कॉल को ऑन कर लिया। अब यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है रिसेंट स्टेप्स वाले पे, और यहाँ पे कॉल के ऊपर आपको ऐसे करना है और ये देखिए पिन का ऑप्शन मिल जाता है आपको, पिन के ऊपर आप इसको ऑन कर लीजिए। अब क्या होगा दोस्तों, आप यहाँ पे बैक वगैरह नहीं जा सकते, किसी भी बटन को क्लिक कर लो आप बैक नहीं जा सकते। और अगर आपको बैक जाना है तो यहाँ पे जो बैक बटन और ये जो रिसेंट स्टेप्स वाला बटन है इनको ऐसे प्रेस करके रखना है। अब यहाँ पे जो आपका ऐप है अनपिन हो चुका है, अब आप बाहर जा सकते हो। पर आप सोच रहे होंगे यार ऐसे तो कोई भी कर लेगा, ऐसे तो कोई भी बाहर चला जाएगा, इसका मतलब क्या हुआ? तो यहाँ पर देखिए लॉक का भी ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप यहाँ पे लॉक भी लगा सकते हो, पैटर्न लगाना है, पिन लगाना है, जो भी लॉक लगाना है लगा सकते हो। और जब तक आप अनलॉक नहीं करोगे तब तक अगला वाला इसको अनपिन नहीं कर पाएगा। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, आप अपनी मर्जी से इसको ऑन कर सकते हो अगर आपको ऐसा कोई डर है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट से रिलेटेड बताता हूँ। जैसे कि आप पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन से स्क्रीनशॉट लेते होंगे, पर जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको, ऐसे थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो। ये देखिए, आप जब स्टार्टिंग में लोगे तो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। और ये देखिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, यानी कि आपको जितना भी लंबा स्क्रीनशॉट लेना है ले सकते हो। ये देखिए, अब यहाँ पे इसको सेव करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए हमने एक इतना लंबा स्क्रीनशॉट लिया है सिर्फ एक ही फोटो के अंदर। तो जितना भी लंबा स्क्रीनशॉट लेना है आप यहाँ से ले सकते हो और यहाँ पे एडिट भी कर सकते हो। इसको यहाँ से डिलीट करना चाहो तो डायरेक्ट डिलीट भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको लगता है यार हम जब भी वीडियो कॉल वगैरह करते हैं तो इतने यहाँ पे ब्यूटी नहीं आते, मतलब काले वगैरह रहते हैं जब व्हाट्सअप वगैरह के अंदर, इंस्टाग्राम वगैरह पे करते हैं तो फिल्टर वगैरह के हम ऑप्शंस ले सकते हैं, पर जब हम यहाँ पे व्हाट्सअप वगैरह पे करते हैं तो हम कैसे अगले वाले को गोरे चिट्टे दिखे, तो इसके लिए भी आपके Vivo t1 Pro ने एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन दिया है। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर, और सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद नीचे आना है। नीचे आने के बाद ये देख पा रहे होंगे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, फेस वीडियो कॉल, और यहाँ पे देखिए फ़ोन पे वीडियो करना है या मोर पे जाके यहाँ पे व्हाट्सअप, लाइन, फेसबुक मैसेंजर, जिस भी ऐप पर आपको वीडियो कॉल करना है यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। अब जब आप कॉल करोगे तो भाई साहब आप बहुत ही ब्यूटीफुल दिखने वाले हो, तो इसको ऑन जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने देखा होगा कि काफ़ी लोगों के मोबाइल के अंदर जब भी कॉल आता है तो पीछे से फ्लैश लाइट जो है ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होने लग जाती है। तो आपके मोबाइल के अंदर ऐसा कैसे होगा? तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और फिर से नीचे जाना है और ये देख पा रहे होंगे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के अंदर जाना है और नीचे जाना है और ये देख पा रहे होंगे फ्लैश नोटिफिकेशन, इसके ऊपर जब ऑन करते हो तो अब आपके पास क्या होगा दोस्तों, जब भी कोई कॉल आएगी तो आपकी जो फ्लैश लाइट है ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होने लग जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि नीचे के जो बटन्स है ना यहाँ पे बैक वाले, इनके अच्छे नहीं लगते, मतलब मुझे बैक्स वाले बटन वगैरह हटाने हैं और मुझे कुछ अलग ही करना है, यूनिक बनाना है अपने मोबाइल को। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर, सबसे नीचे जाना है और ये सिस्टम का ऑप्शन मिलता है और सिस्टम नेविगेशन के ऊपर, सॉरी यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन के ऊपर जाना है और यहाँ पे स्वाइप डाउन इसके ऊपर कर लेना है, गेस्चर वाला है ना जो नेविगेशन, इसको कर लेना है। और अब अगर आपको बैक वगैरह जाना है तो इधर से करोगे तो भी बैक चला जाएगा और इधर से करोगे तो भी बैक चला जाएगा।
और अगर आपको यहाँ पे होम स्क्रीन पे जाना है तो ऐसे करना है, होम स्क्रीन पे चला जाएगा। काफ़ी मज़ा आता है दोस्तों ऐसे। और रिसेंट ऐप्स वगैरह देखने हैं तो ऐसे करके रखना है, रिसेंट ऐप्स आ जाएंगे। पर आप चाहते हो यार यहाँ पे एक नीचे लाइन और शो हो रही है, इसको भी आपको हाइड करना है तो इसे यहाँ पे इसको हाइड भी कर सकते हो। देखिए हाइड हो चुकी है। और अगर आपको फिर से बटन ही रखने हैं तो बटन्स भी कर सकते हो। और अभी आप मेरे जैसे लेफ्ट हैंड के अंदर है, आप राइट हैंड ज़्यादा यूज़ करते हो तो राइट हैंड के अंदर भी कर सकते हो बैक बटन वगैरह। तो आप अपनी मर्जी से पूरा यहाँ पे सब कुछ कस्टमाइज कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपने देखा होगा काफ़ी लोग अब ऐसे डबल टैप करते हैं तो उनका मोबाइल ऑफ हो जाता है और डबल टैप करते हैं उनका मोबाइल ऑन हो जाता है। तो आपके मोबाइल के अंदर ऐसा कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि सेटिंग्स के अंदर जाना है, नीचे जाना है और ये देख पा रहे हो शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के ऊपर ही आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे स्मार्ट मोशन का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ पे जाना है और इन तीनों ऑप्शंस को ऑन ऑफ कर लेना है। यहाँ पे ऑफ कर सॉरी ऑन कर लेना है। इनसे क्या होगा मैं बताता हूँ। जैसे कि raise to wake, double tap to light and double tap to turn off. तो इसका मतलब तो आप समझ ही गए, डबल टैप तो यहाँ पे इसको डबल टैप करेंगे तो ऑन हो जाएगा या ऑफ हो जाएगा। पर जो हमने एक रेस टू वेक का ऑन किया उससे क्या होगा दोस्तों, जैसे कि अपना मोबाइल पड़ा है, हमें कोई बस टाइम वगैरह देखना है, नोटिफिकेशन वगैरह देखना है, तो आपको मोबाइल को ऐसे उठाना है, सिर्फ उठाने ही ऑन हो जाता है। ये देखिए किसी भी बटन को क्लिक नहीं करना, सिर्फ उठाना है और आपका मोबाइल जो है ऑन हो चुका है। तो यहाँ पे ये भी आप ऑन कर सकते हो, काफ़ी यहाँ पे यूनिक सा है, काफ़ी अलग है, आपको पावर बटन वगैरह पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और भी T1 Pro के अंदर काफ़ी सारे Hidden Features देखने को मिलते हैं, पर वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है इसलिए मैं आज के लिए इतना ही। अगर आपको और हिडन फीचर्स चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं आपके लिए और हिडन फीचर्स के लिए अलग से वीडियो और बना दूंगा। और दोस्तों T1 Pro से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कॉमेंट या डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, आप मुझे पूछ सकते हो। और आपको इन हिडन फीचर्स में से सबसे अच्छा कौन सा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइए। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना और हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। हम T1 Pro के बारे में और भी काफी सारे वीडियोज लाने वाले हैं।